है लेटेंट्स हाव यू आई होप और फिर फाइन इस्टोडेंट टो डिसकुस अ न्यू टॉपिक नैट इस सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे इसके लिए सबसे पहले हम यह जा लेते कि वाट इस सोलेनोइट क्या होता है तो सब्सक्राइब किसी इन्सुलेट़ कॉपर को सब्सक्राइब करते हैं कि सब्सक्राइब के इसमें इस एक अपगा इस होता है और इसी cylindrical waste के उपपर हम क्या करते है insulated copper wire को हम wrap करते हैं इस तरीके से just like this कि इस तरीके से जब बेस के ऊपर यह मार क्या एक बेस है यह जो है insulated waste है मतब एक जैसे हमने पाइप ले लिया प्लास्टिक की पाइप यह जैसे आपका यह मार्कर हो गया इस मार्कर के ऊपर क्या करते हैं अगर हम किसी insulated copper wire को ब्रेब करेंगे एक helix के फॉर्म में बना देंगे तो इस arrangement को यह इस डिवाइस को यह हम क्या करते हैं solenoid this is known as solenoid ठीक है so now first of all इस solenoid का अपना एक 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 एक्सिज़ है उन एक्सिज़ है just like this यह इसका एक्सिज़ है इसी एक्सिज़ पर हमें किसी भी पॉइंट पर मगनेटिक फिल्ट काल्कुलेट करना है चीक है मों भी ampere circuits लोका यूस करके तो यहां पर हमने वर्ड यूस के infinitely long solenoid infinitely long solenoid के करना मगनेटिक फिल्ट काल्कुलेट करेंगे तो infinitely long means infinitely long means let us suppose the length of solenoid is L और इसका जो diameter है let us suppose diameter is D जो मार पास solenoid है यह solenoid के diameter D है and if L is much much greater than D मतलब solenoid की जो length है अगर यह length जो है इसके diameter के comparison में बहुत जादा है तो उस condition में यह एक infinitely long solenoid बनाएगा क्या बनाएगा infinitely long solenoid बहुत बढ़िया चीक है अब जब इस solenoid के wire में जब हम current flow करते हैं तो इस current की बज़े से इसके surrounding में और इसके अंदर जो है एक magnetic field बनता है किस तरीके का magnetic बनेगा so now just like this कि जब हमने इस wire को बनाया है तो इसमें एक circular turn होगा इस तरीके से मतब जब मैनी circles को हम क्या करेंगे आपस में ब्रेप करेंगे तो वो क्या बनाएगा solenoid बनाएगा तो एक छोटा सब हमारा circular turn है इस circular turn में जस लाइक इस इस तरीके से अगर करेंट फ्लो रहा है इस तरीके से करेंट फ्लो रहा है तो इस सिट्विशन में यहां पर जो magnetic बनेगा इसके एक्सिस प्रिया इसके सेंटर पर तो बनेगा उसके लिए हम राइट एंड का यूज कर सकते हैं या राइट इसके अगर हम को इस तरीके से ब्रैप करते हैं जो करेंट है वह इस तरीके से फ्लो रहा है जस लाइक दिस कोई भी हम एक मिनिट ज nationalism का पीस है इसको अगरा हम सर्कुलर टर्ण फिर्क इस तरीके से दरंकर देते हैं दो यह सर्कूलर्ण बनेंगा यह इस तरीके से नियुकिके से फ्लो रहा है इस तरीके से अलिए जबकत कर Нप तो इसको हम इस तरीकी से व्रेब करते हैं कि finger जो है वो current के direction current इस तरीकी से rotate कर रहा है यहां पर current हो जाएगा तो यह जो थाम्ब है यह indicate करेगा इस axis पे magnetic field के direction को तो यहां पर इस वाले coil के करण magnetic field इस direction में जाएगा इसी के पास near about एक और coil है इस कोईल के गाट भी magnetic field इस direction में जाएगा तो इस coil के अंदर यह इस ओल्राइट के अंदर जो magnetic field होगा वह इस axis के parallel कहां जाएगा outside इस तरीके से कि इस तरीके से magnetic field इस direction से जाएगा और इस तरीके से क्या होगा यह turn होगा just like this यहां से magnetic field है और इस तरीके से क्या होगा यह turn हो जाएगा इस तरीके से यह turn होगा तो इसके अंदर solenoid के अंदर जो magnetic field होगा वह पैरलली होगा इस तरीके से इस तरीके से अंदर जो है वह magnetic field जो है उसके axis के क्या होगा पैरलल होगा इस तरीके से और यहां से फिर यह turn हो जाएगा इस direction में इस तरीके से यह turn हो जाएगा यह turn हो जाएगा और यह जाके आगे से turn होगा कुछ इस तरीके से magnetic field इसके अंदर create होगा just like this जस्ट लाइक दिस इस तरीके से मेगनेटिक फिल्ड बनेगा तो अगर इससे सोलेनोइट को क्या करते हम इसके क्रॉस से सो कट करते हैं आ यहां पर इस तरीके सारी क्रें टायो ithouse लो रहाएं इसवेट गुर्ण घंट करेंगे इसमें बहुत की का इस तरीक के से इस तरीक से करेंगे यहां पर आएगा और इस वाले फेस में गहां जाएगा वह एंट घर गए अगर साथ क्रॉस-sectional-view बनाते हैं इस तरीके का हो जाएगा just like this only cross sectional view बना रहे हम इस वाले phase में current जो है वो outside आएगा perpendicular outside जाएगा यह जिसको हम dot से represent कर रहे है dot is represented as in this phase current will become outward and this phase में current जो है वो कहां जाएगा आपका downward मतलब अंटर करेगा अंदर की तरफ किसके तरफ एंटर करेगा अंदर की तरफ so now just like this इस यहां पर जो तर्ण होगा इस तरीके से जो टर्ण आएगा यहां से वाले टर्ण में यहां से जैसे घूम के आएगा इस तरीके से यहां पर करेंट कह जाएगा अंदर की तरफ जाएगा ठीक है जस्ट लाइक दिस एक मिनिट कि वेट कि जैसी यह होगे मार पास बायर कि यह हो गया दिखें यह जब सर्कुलर फॉर्म में था ना इस तरीके से यह अलग अलग एक छोटी छोटे टर्ण थे जब नम्मर ऑफ टर्ण को हमने एड करा तो हमारे क्या बना एक सोलोनाइट बना तो एक चोटा सा जो टर्ण है जब इस टर्ण को बीच में से कट करेंगे तो कुछ इस तरीके का शेप बनेगा इसका इस तरीके का शेप बनेगा जब बीच में से इसको कट कर देंगे तो इस वाले फेज में उपर जो है करेंट जो है वो कहा यह बाहर और इस तरीके से करेंट फूर रहा ना तो हाफ फेज की हम बात करतें यहां से अगर सबाइर पीस है इसके क्रॉस यहां पर लेटर सपोस्थ किये लगबल होगा इस ट्रेट होगा तो इसके एराउंड करेंड इस डारेक्शन में में इस डारेक्शन में रोटेट करेंगा तो इस वाले फेज में यहां पर इस तरीके से सर्कुलर फॉर्म में होगा इस वाले phase में भी magnetic field कुछ इस तरीके से circular form में होगा इस में भी इस तरीके से magnetic field का होगा turn करेगा यहाँ पर भी magnetic field इस तरीके से आपका turn करेगा इस वाले phase में भी wire में भी magnetic field इस तरीके से turn करेगा just like this इस violation यहां पर experts कि घर जब यहां से अंटर कर एंटर करेगा तो इसके एरय यहां पर सब्सक्राइब में तरीक से अन Тут यहां पर जो magnetic field बनेगा वो आपका इसके opposite बनेगा इस direction में यहां पर magnetic field इस direction में बनेगा यहां पर magnetic field इस direction में बनेगा चीक है यहां पर इस तरीके से रखा है एक कोईल यहां यहां पर इस तरीके से रखा है एक कोईल यह हें इस तरीके से कोईल है तो अब इस वाले phase में यहां पर इस तरीके से रोटेट हो गाँगा यहां पर इस तरीके से रोटेट तरीके से बनीगा, यह मैगनेटिक फिल्ड पैटर्ण्स बतारो मैं आपको solenoid के कर रहें, तो इसके अंदर जो magnetic field होगा, वो जस्त लाइक दिस होगा, इस इस क्लियर, सुनाओ, अब यहां से magnetic field इस तरीके से रोटेट करके आएगा, यहां पर magnetic field इस तरीके से यहां पर रूटेट करके गाँ तो एक वार्ममेगेट के कारण जो मेगनेटिक फील्ड बनता है से मेगनेटिक फील्ड पैटन जो है एक सॉलेनोईड के कारण भी अब का बनेगा इस तरीके से just like this T हो गा सुनो तो अगर एक कोई भी infinitely long solanide होता है то infinitely long solanide के outside जो magnetic field हम calculate करते है as assume करते हैं कि इस इस solanide के outside बना यहां पे just like this यहां पे point Q है और यहां पे point P है दो point है अगर R&Q point पे अगर हम बात करते है magnetic field patterns की यह magnetic field strength की तो infinitely long solenoid के करएंट इस पॉइंट पे जो मगनेटिक फिल्ड लिया जाता है जस्त लाइक जीरो वाइं विकॉस लिके इस वाले फेस के करएंट यहां इस पॉइंट पर जो मगनेटिक फिल्ड बनेगा वह इस डिरेक्शन में होगा लस्त लाइक दिस एन इस वाले फेस के हां इसका अपॉजिट डिरेक्शन मेंनेगा ना करेंट इस तरी के सहां इस डिरेक्शन मेंगा हां सॉरी पर देच मतलब इसमें डिरेक्शन को आपको चेंज कर देना है च्छिक है है इस तरीके से हैं तो इस वाले फेस के एकरण इस वाले वाइर्स के कारण यहां पर जो मेगनेटिक वी लोगा वो का होगा वह इसके अपूजिट डिरेक्शन लूगा यह जोनम Script दूसरी यहां पर यह क्या करेगा बद दूसरे को कैंशल आइगा और इस वाले फेश्क कर करेंगे तो यहां पर इस वाले वायर के सि यहां पर इस पॉइंट में फिल कर जाएगा इस डारेक्शन में तो दोलों इस पॉइंट में अपोजिट मतला इन सारे करेंट सब्सक्राइब इस पॉइंट में इस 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 इंड़ करते हैं कि उसके ऑउट्सight में जो बनता है magnetic field strength है लगबग लगबग इतना होदा है जीरो होता है हम यह assume करते हैं infinity long solenoid के करण और इसके अंदर जो magnetic field होगा सारे एक ही डारेक्शन में होंगे इसके करण में magnetic field इस डारेक्शन में इसके करण भी magnetic field इस डारेक्शन में जब दोने इस रिटल स्लक के कोडि और सुस्ल्व गरते हैं तो नौ आ android स्फूस्विह भी नीचे बनता है मैंने cross-sectional view same cross-sectional view ले लेंगे यहाँ पर ठीक हो क्या इस वाले phase में let us suppose current outward है current is outward direction dot means current outward है इस वाले phase में यहाँ पर current जो है वह कहाँ इंवर्ड प्लेन के inward है clear let us suppose this is axis of solenoid rotor line से बना दो मैं इसको यहमारा कोई axis है solenoid का और इसी axis पर हमें निकालना है magnetic field निकालना है तो let us suppose इसके axis में यहाँ पर कोई point P है और इस point P पर हमें magnetic field calculate करना है तो इस point P पर magnetic field calculate करने के लिए हमें assume करना पड़ेगा इसके around a close loop जिसको आप एंपीरियन लूप कहते हैं तो इसके around एंपीरियन लूप consider करेंगे तो एंपीरियन लूप जो consider करेंगे वह हमारे एक rectangular लूप होगा यहां पर क्या अजिम करेंगे एक rectangular लूप अजियूम करते हैं एंपीरियन लूप बना लेते हैं यहां पर rectangular यह होगा हमारे एंपीरियन लूप क्लियर नेमिंग कर देते हैं a b c and d इसके एक्सेस पर जो magnetic field है magnetic field किस डारेक्शन होगा इस डारेक्शन में magnetic field आपका इस डारेक्शन में और लूप को इस तरीके से हम रूटेट करा देते हैं यहां पर जस्ट लाइक दिस यहां पर डारेक्शन अपूजित ले ले लेते हैं magnetic field के डारेक्शन में ले लेते हैं इसको इस तरीके से रूटेट कराते हैं लोग को किसी भी डारेक्शन में रूटेट करा देजिए दा लेंत ओव लेंत ओफ लूप इस इकवल टू आ जो मने लूप कंसिडर के इसके अंदर लैट कि लेंद कितना है यह एडर इस कि इस है कुछ भी ले लो x ले लो Let us suppose इसका प्राइट है वह कितना है एक्स है तो यह एक्स हो जाएगा और यह आपका अल हो जाएगा किए अउटसाइड पॉइंट पे इसप्साइड पे इसका में इसका में होगा 0 से पॉइंट पहली उने फेलिट लिल कितने होगा जी फोगा एंड नरफट नमबर फैनी युनित लेंग पड वह 둘 है इस लोऔ करें पर युनित लेंघ मतलब एक मीटर लेंथ में जो नंबर अब टॉर्ण से वह कितना है लेट सब्सक्राइब एंड टॉर्ण से चीक है किलियर जब एंड टॉर्ण हो यहां पर तो टोटल नंबर अब टॉर्ण कितना हो जाएंगे इस लूप के अंदर तो टोटल नंबर अब टॉर्ण empiricalियर लूप in period loop that is capital N is equal to is small n into इसके लेंफ है तो इसके अंदर जो number of turns होंगे इसी लूप के अंदर जो number of turns होंगे वस number of turns को consider करेंगे unit length में कितना turns है उसके multiply करेंगे total लेंस है तो तो देट इस capital N number of turns है is equal to small l into l clear हो गया let us suppose let the current passing through current passing through each turn से एक टर्ण से कितना current से हुरा है let us suppose एक टर्ण से कितना current पास हो रहा है झी मत्दब एक वायर है इस तरीके से जो मैंने आपको दिखाया था यह यहां और इस तरीके से बहुत सरे wires है, यहां पर एक है, इसके साथ, इसके साथ, इसके पास में एक है, इसके पास में एक और है, इस तरीके से number of end turns है, चुछ है, तो एक turns में कितना current है, I current है, then total current, then total current, passing through, passing through, the imperial loop, passing through the imperial loop, एक ची समझना है, यह important है, इस लूप से कितना current है, I current, इस turn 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 से कितना current है, I, यहां से भी I, और यहां से जितना भी current passer वो outward है, same direction में है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, total current को हम क्या करेंगे, add कर देंगे total current को अ कर देंगे add कर देंगे, तो I plus I plus I plus I plus I इस तरीकिसे I plus I plus I plus I plus I plus I और इस तरीकिसे total कितने terms तक है n terms तक, तो total current को add करेंगे हमें आपे total कितना current मिलेगा हमें, एन defin total I net जो जायगा आपका वो जायगा, double 13 into N N is the total number of turns which is enclosed by the empyrean loop clear so now next so i net is equal to the i into n n is equal to nl it is nl यह तो कि हमने current calculate कर दिया अब लोगो मैं अप्लाइ कर दिया पे according to ampere's law according to ampere's law the line integral of the line integral of the line integral around this close loop around this close loop is equal to integration of B dot dl integration of B dot dl अगर इस rectangular loop के around अगर हम magnetic field के क्या करते हैं line integral करते हैं तो यह जो line integral होगा this four parts में divide हो जाएगा four parts means इसके four sides है तो four sides के around इसका क्या होगा line integral होगा, इस line के along होगा, इस line के along होगा is line k along over the integration of B dot DL is equal to is equal to integration of B DL integration of D DL along DC along DC plus integration of B dot DL along CB CB small d plus integration of b dot dl along a b along a b and plus integration of b dot dl along a d तो इसको कहेंगे 4 parts में divide कर देंगे ठी हो गया clear है तो integration of b dl को हमने 4 parts में क्या कर दिया इसको break कर दिया है so now next यहाँ पर इसको इसको यहीं लिखते है so now integration of b dl integration of b dl cos 0 degree sorry यहाँ पर बेक्टराट आदेंगे यहाँ पर dot product है b and dl का क्या है dot product है जब dot product हटेगा तो यहाँ पर क्या जाएगा जाएगा अच्छा यहाँ पर थीटा जो एंगल है वी और दील की विश्में यहाँ पर चोटा सा current element ले लेंगे तो current element इस direction में BBC direction में तो इस element के लिए एंगल कितना होगा जिरो डिगरी होगा ठीक प्लस इंट्रिगेशन ओब बी डिल अब यहाँ पर एक छोटा सा current element लेते हैं तो यह जो current element BC के लिए यह और B के बीश्में में से एंगल कितना में नहीं यहाँ पर 90 डिगरी तो नाओ दिस इस कॉस 90 प्लस यह गामारा BC यह गामारा CB CB and प्लस इंट्रिगेशन ओफ देखिए AB component के लिए AB component क्या है outside the solenoid है solenoid के बाहर है यह जब यह solenoid के बाहर होगा तो outside point पे मैंने बता है magnetic field कितना होदा है जीरो होदा है सो नाओ 0 into dl क्योंकि magnetic field कितना जाए आपका जीरो हो जाएगा तो 0 into dl प्लस इंट्रिगेशन ओफ इस वाले component में अगेन यहाँ पर angle जो है कितना बनेगा आपका 90 डिगरी बनेगा तो AD component के लिए हो जाएगा यह जाए AB component के लिए और यह AD component के लिए डिए डिए डिएल कॉस 90 अब दीके लिए जीरो तो कॉस 90 जीरो तो यह वाले टम्स भी हमारे क्या हो गया जीरो हो गया यह तीनो टम्स हो गया हमारे जीरो इंट्रिकेशन ओफ डिएल इस इकॉल टू बच्चरिक अमार पास इंट्रिकेशन ओपी डिएल फॉट जीरो का मेलो कितना जायएगा वाल एंड बी कॉस्टेंत है क्योंकि इसके अंदर जो मेंग्नेटिक एपको इंट्रिकेशन ओफ डी एण है कि डी से सी तक की जो लेंथ है वो जाएगा इंट्रिकेशन आप चोट चोटे-चोटे पार्टस में जब हम क्या करेंगे ब्रेक करेंगे और उन सभी पार्ट्स को अपस में एड करेंगे तो किया मिलेगा में दी से सीता के लेंथ मिलेगा तो द्यिश सीता के लांट कितना जा और है so integration ड्यू दो जाघाएं सब्सक्पेसब्स ऑफ मिद्युत 이टो डिल फाहर कोुए यह से करगों अपर ते भी यहs INFER णोपर 4 έपक exfoliOrs DL, so now, according to ampere circuitals law, according to ampere circuitals law, integration of B.DL, integration of B.DL is equal to mu naught I net, according to ampere circuitals law, ampere circuitals law, हमने पढ़ा हैं, कि integration B.DL is equal to mu naught into I net, मतब current passing through the ampereal loop, so mu naught into I net, sorry, I net, so integration of B.DL, integration of B.DL, इसके जगा हम कें substitute कर सकने, mu into I net, so now is equal to B into L, अच्चा I net, totally जो ampere loop है मार पास, इस ampere loop के दोरे कितना current पास ओर है, यह उसे कितना current पास ओर है, that is, I N L, तो जगा mu naught I N L is equal to BL, L से L cancel हो जाएगा, then B is equal to mu naught N I, this is the expression for magnetic field along the axis of the solenoid, तो अगर इस formula को अगर observe करते हैं, तो यहां पर B is proportional to N and B is proportional to I, this formula is independent from the distance, distance independent है, distance independent होने का means है कि इसके अंदर, solenoid के अंदर जो है, magnetic field कैसा होगा, uniform magnetic field होगा, तो यह ना हर एक point पे magnetic field कैसा होगा, constant होगा, वो कभी भी distance पे depend नहीं करेगा, लेकिन अगर एक finite length का इसके लिए अलग derivations होता है, जिन वो आपके syllabus में है नहीं, जिन अगर आपको चाहिए होगा, तो आपको इसक्षिन बता दना, मैं आपको बता दूँगा, जिन अगर किस तरीके से उसको करना है, लेकिन उसके लिए जो formula होता है, finite length के solenoid के करद जो magnetic field होता है, उसके लिए magnetic field, magnetic field, inside the finite length solenoid, length solenoid, अभर finite length के कोई भी solenoid है, तो उसके लिए जो magnetic field होता है, उसका formula होता है, बीज़ इकोल टू, मु नॉट, बीज़ इकोल टू, मु नॉट, एन आई, मु नॉट, एन आई, और यह जाए तरह आपको, साइन, साइन नी, कॉस, कॉस, थीटा 1, माइनस कॉस, थीटा 2, यह फॉर्मुला होता है, इन फाइन, जरे फाइन, लेंद का कोई भी आमार पास solenoid है, तो उस solenoid के अंदर जो magnetic field होगा, उसके लिए, फॉर्मूला होता है, कलियर, मु नॉट, एन आउपउन 2, कॉस, थीटा 1, माइनस, कॉस, थीटा 2, यह फॉर्मूला होता है, ठीक है, इस फॉर्मूली के प्वाइन, अगर, फाइनेट लेंद का है, मदब 10 cm या 5 cm का 20 cm का solenoid है, तो उसके यहां पर, faces पे जो magnetic field होता है वो अंदर के comparison में आप हो जाता है वो आगे कभी अगर आपको जरूत पढ़ी वीडियो के तो बना दूँगा मैं उस पर चिक ना बस आपको यह formula लिख लेना है नेके next topic है magnetic field due to a toroid तोराइडल सुलोनॉइज magnetic field field due to a toroidal सुलोनॉइज यह इसको हम टोराइड को बोलते हैं क्या बोलते हैं तोराइड बोलते हैं देखें toroidal solenoid के कारण magnetic field calculate करना है तो इसके लिए सबसे पहले toroidal solenoid क्या होता है toroidal solenoid means है कि हमार पास एक solenoid है just like this यह एक solenoid है हमार पास चिक है जब इस solenoid को क्या करते है एक circular form में convert कर देते हैं मतले इन दोनों end को इस तरीके से पकड़ें और दोनों end को इस तरीके से घुमा के क्या करतें twist करतें दोनों end को क्या करतें twist करतें तो यह जो solenoid है जब इसको circular form में convert कर दिया जाएगा तो उस circular form का जो solenoid होगा उसको में तोराइडल सोलोनाइड या प्राइट इसको इस तरीके से बनाए जाता है जस्त लाइक देस इस तरीके से इस तरीके से मरगा देख जब solenoid को मतब एक endless solenoid जो है जसका endless है endless का मतब circular form में अबर कोई endless solenoid है तो उस endless solenoid को है हम के गहते है तोराइडल solenoid तोराइडल solenoid लब देखा है तोराइडल solenoid जब इस टोराइडल solenoid के अंदर जब मैगनेटिक फील्ड बनता है करते हैं तो इसमें करेंट जो होता है जिसमें है तरीक से जब उसके एक मैग depende quantity जैसे एक सॉलेनोइट के अंदर इसके एकसी के अंदर जो मैठ लाइन हो यसको अब जब ढ़ना उसको अब इसको क्या कर दूनिण एंड को पकड़के इस तरीकी से रोटेट कर दिया उसको घुमा दिया और एक सर्कल के फॉर्म में कणवर्ड कर दिया जब इससे सॉलनाइट को करेंगे सर्कल के फॉर्म में तो इसके अंदर जो मागनेटिक फॉर्म में चाहिए तो जो इस तरीकी से अंदर फॉर्म में कणवरों के फिरम में बनेगा चाहर तो अगेन इसे कारने टालेंगे कि फॉरुक्रीय कि फिल्ण निका लेंगे एक इसकर अंदर इंसाइड इसे दा प्रडेज में ए कि पॉइंटे इइशंब करनेगे हम है कि अगें जिस तरीके से हमने स्ट लेयर स्वावये करें करेंगे जब इसको पीच में से कट करेंगे इस को पीच में है कि लुवा telephone ऑगर बनाएंग तो आपका और तो यह घुर सेक्षनल डू पर ही इंग्र अम्प्लाय करना अपार सב got लॉख देखो यह सरकली निए बना बन्यचा रए बन्यचा रे बच़्ा ठेकां लॉव्य ठैक किया रेडावässा ही। लॉनियो हो यह वाला जो फेस होगा यहां से करेंट बाहर आएगा तो इसको हम डॉट डॉट से रिपर्जन करते हैं कि क्रॉस सेक्षिनल व्यू में अगर हम उसको बीच में से कट कर देंगे तो इस वाले एंड से अब मतला आउटर एंड से जो करेंट आएगा वह अपको का जाएगा आउटर आएगा चेम और यहां से इस तरीके से इस तरीके से आके वह इस तरीके से बेंट होगाई चैच लाइक अशाएग कूछ करता हो इस्तरीगे कहोगा यह वायर है यहां पर चोटे-चोटे इस तरीके से यहां पर एक वायर होगा यहां पर इस वाले नीचे वाले पॉर्शन से करेंट आएगा बाहर आएगा और उप्पर वाले पॉर्शन से करेंट कहा जाएगा एंटर करेंगा तो करेंट यहां पर इस तरीके से क्या करेंगा रोटेट हुआ तो यहां पर सिंपली इस वाले फेस से करेंट कहा रहा है आउटवर्ट यहां से करेंट बाहर आएगा और इस वाले फेस में करेंट कहा जाएगा अंदर जाएगा तो यहां पर इसको हम दिखाते हैं किस्से क्रॉस से कि जस्ट लाइक दिस क्रोस 2 रिपरजें गरते हैं आँ इसके अंदर जो मेंनितिक हील दोग वो सर्कुलर फो मेंरो टीट करेगा यहां प्रेंड और मेकनेटिक करेंग है इस तरीके को इस तरीवे से हाँ पर मेगनेटिक क्षील्ड हो है ऑपका इस सघ्लियर से मीन जो रैडियस से यह यहां से इसका जो रैडियस है कि तना है और है है वह कितना रेडियेसर गहां now छे टो यह यह आंदर इसके पॉइंट गालेंगे एक आक सइट पॉइंट पर निकाल कि आप निकालेंगे एक पॉइंट क्यूप के लिए यह दो फो inneया पिन्स फोंट पर नीगे मैगेदिक विल एंद इसके अंदल एक पोइंट लेंगे आर फोगिया मैगनेटिक सी roll के से तो फर्स जो मैगनेटिक फिल एंगे संद्रल को इंटिर राइट यृॉ इंटिर पॉाइट राइड तो फॉइस open a space interior of the right open a space interior of the to right open space open space मतलब इसके अंदर जो space है इस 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 में दिका लेंगे चीक है तो इस इस पेस के अंदर जैसे लट सुपोस्स यहां पे है इस पॉइंट है एक दूसरा डागरम बना तो बढ़ा करके मैं जैसे यह interior space है, अंदर वाला space, इसको मैंने zoom out कर दिया है, तो इसके अंदर ये sense का center हो गया, यहां से एक point यहां पर R है, यह जो R point यहां पर ले रहा हूं है, इसको मैंने यहां पर zoom out कर दिया, तो let us suppose यह हमारा R point है, और इस R point पर मैं magnetic field calculate करना है, तो इस R point के around क्या करेंगे, एक emperion loop, emperion loop construct कर लेंगे, just like this, ठीक है, यह हमारे emperion loop हो गया, और इस emperion loop के, यहां पर लिख देता हूं, at point R, ठीक है, तो रहा हूं, एक्वार्डिंग टू, according to ampere's law, ampere's law के according, अगर हम बात करेंगे, इस point पर, line integral of, line integral of, magnetic field, integration of B dot dl is equal to, mu0 into, into, current, passing through, loop, loop means, emperion loop, तो यह जो हमारे पास loop है, interior space के अंदर, इस loop के अंदर आप बता सकते हो, कितना current है, यहां से current जो है, आपका कैसा है, यह आपका outward है, लेकिन इसके अंदर अगर हम observe करेंगे, तो इसके अंदर कोई भी current नहीं है, यह जो current है, वो इस loop के बाहर है, तो इसके अंदर net current केतना है, 0, that is, mu0 into i net, and i net is equal to 0, i net is equal to 0, so now, integration of b.dl is equal to 0, integration b.dl is equal to 0, किसी भी function का integration तभी 0 होता है, जब वो function खुद 0 हो, इसके मतब integration b.dl, dl कभी भी 0 नहीं हो सकता है, क्योंकि dl exot as a segment है, तो dl कभी भी 0 नहीं होगा, तो it means b.dl हो जाएगा, यहाँ पर b is equal to what? 0, जो मारा interior point है, मदब space, जो open space है, तो right के अंदर, तो इस point पर जो magnetic field होगा, इसके हर एक point पर जो magnetic field होगा, वो कितना होगा, 0 होगा, इसलिए 0 होगा, क्योंकि इसके दोर जो net current है, enclosed current है, या passing through current है, वो कितना है, वो 0 है, next point is, for point inside the toroid, for point inside the toroid, second point, for point inside the toroid, तो right, तो right के अंदर, अब यह जो point है, P, जो हमने point P consider किया है, इस point P पर हमें magnetic field निकालना है, इसको dot line से दिखा जता हूं, तो आपको clear हो जाएगा, इस तरीके से मैं इसको dot line से draw करता हूं, तो point P पर, यहाँ पर लिखा हो, तो add, point P, तो इस point P पर magnetic field calculate करना है, तो इस point P पर magnetic field calculate करने के लिए, सबसे पहले आपको assume करना होगा, सबसे पहले आपको calculate करना होगा, कि इस सर्कुलर लूप के अंदर कितना current है, तो इसके लिए, let us assume, let n is equal to number of turns per unit length, मतला number of turns per unit length है, I is equal to current, current, passing through each loop, या each wire, कितना each wire से जो current pass हो रहा है, वो कितना current है, I current है, let us assume, and radius of, radius of empyrean loop, empyrean loop is equal to R, then total current, total current passing through, passing through the empyrean loop, passing through the empyrean loop, that is I net, इसको I net से represent करता है, I net is equal to, that is I, yeah sorry, I net is equal to I into total number of turns, into total number of turns, देखिए इसमें, इसको समझ लेते सबसे पहले, I net total current कितना होगा, यहां पर यह जो loop है, इस loop के अंदर जो current enclosed है, वो कौन सा current है, वो यह वाला current है, यह जो cross वाला current है, यह पूरा पूरा current जो है, उस loop के अंदर enclosed है, this is, क्योंकि यह जो dot वाला current है, वो कहा है, इस loop से बाहर है, cross वाला current है, loop के अंदर है, जा रहे एक करिंगा अंदर जा रहा है तो सारव कितना क्रेंट लूप के अंदर вह Blessed करेंगे i net is equal to i into total number of turns चीक है अच्छा total number of turns बहुत बढ़िया then i is equal to i sorry i net is equal to i into total number of turns total number of turns कितना है total number of turns let us suppose n है capital n and capital n is what total number of turns capital n is what correct solenoid को recall कराऊ capital n is equal to small n into l small n into l l is what total length तो यहां पर circular loop है circular loop की total length कितने होगे तो n is equal to small n into total length of loop अच्छा loop की जो total length है वो क्या जाएगा क्योंकि यहां पर loop किस form में है circular form में है और circular form की जो तो टोटल लाइन्थ होगे वो किसके वराबर होगा वो टू पाई आर के एक वाल होगा तो एट मिस यहां पर यह जो आइन इन्टू टू पाई आर इन्टू पाई आर देज इनेट सो ना लाइन इंट्रीकल ओ line integral of magnetic field of magnetic field around loop जो imperial loop है उस imperial loop के around B का line integral क्या होगा that is integration of B dot DL देखिए अब यहाँ पर जो आमारे पस लूप है इस लूप को छोट छोट चोट पार्ट में क्या कर दो डिवाइड कर दो यहाँ पर एक छोट असा पार्ट दल वही है DL magnetic field direction में DL VC direction में दोनों का direction क्या है सेम है तो यहाँ पर angle कितना बनेगा B and DL के भीश में नेको angle between B and DL net is equal to 0 यहाँ पर जो लूप है उसी लूप में एक छोटा सामने डियर ले लिए इस तरीके से एक डियर चोटा सा होगा consistent होगा है और उस magnetic field का direction भी इसी direction में है तो यहाँ पर B DL का direction में है magnetic field भी इसी direction होगा तो दोनों की भीश में एंगल कितना होगा 0 degree तो B and DL की भीश में एंगल हमारा हो जाएगा 0 degree so now integration B dot DL is equal to 0 तो यह जो integration B DL cos 0 cos 0 and cos 0 का value 1 and B constant that is integration of DL and integration of DL is what integration DL means जो मन पास Empyrean Loop है इस Empyrean Loop की total length total length so now integration of B dot DL is equal to जाएगा B into 2 pi r integration of DL Empyrean Loop की total length और Empyrean Loop की जो total length है बोजाएगा उसकी total circumference that is 2 pi r यहाँ जाएगा B into 2 pi r clear बहुत बढ़िया according to MP according to according to according to according to ampere sloh ampere sloh के according integration of B integration of B dot DL is equal to mu naught into i net and integration of B DL is equal to B into 2 pi r यहाँ से रख देंगे integration of B DL का वैल यहाँ पे and mu naught into i net लेके i net कितना है total current कितना enclosed while Empyrean Loop that is i n into 2 pi r तो यहाँ i n into 2 pi r और 2 pi r से 2 pi r cancel then B is equal to mu naught ni this is magnetic field this is magnetic field यह हमारा magnetic field का formula जाएगा तो देखों से magnetic field है जो solenoid के अंदर आया था वहीं magnetic field के अंदर भी आ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि magnetic field दोनों में क्या होगा सिमों सीम चीज था बस हमने क्या करा जो और तो यह सेकंड पॉइंट पे हो गया इस पर फॉइंट इंसाइड दर राइड पॉइंट पी इसको डैग्रम मिटाता हूं और एक नए डाग्रम बनाता हूं खिचपिच हो गया हुगा एसे अना third point third point is the for point at open space exterior for at point open space open space exterior to the to right the exterior point exterior point let us suppose e.m.r.past to right is take is inward is inward is outward is outward just like this this is this is point and this is this point magnetic calculate we consider around what we consider just like this is is this is this this is are now if अगर यह हमारे पास सरकुलेंट Extraannie नलूप है तो इस लूप के अंदर टोटल कितना करेंट है इस लूप के अंदर टोटल कितना करेंट है तो देखना है इस तो डुसैन में कुछ करेंट जो है बहुत है इस वहमें और जो क्रॉस वारे करिंट अब कहाँ है इंक तो करेंट कुछ बाहर आ रहा है और कुछ अंदर जा रहा है दोनों करेंट की है एक स्कॉझ मेर्व के साथ। total current passing through passing through the Empyrean Loop Empyrean Loop that is Ni outward minus Ni inward that is equal to 0 and n is total number of turns this can and the total number of turns to get me done so I think it is an I minus Ni is equal to 0 and according to Empyrean Loop Empyrean Loop Intrigation of B dot DL is equal to mu not into I net total current and I net current is 0 then this terms is 0 and integration of B dot integration of B dot DL is equal to 0 and integration B dot DL 0 means B is equal to 0 so this is how many open space exterior point to point to point to write it back to point to point to magnetic field बिलें लेते हैं यहां पर कोई पॉइंट यहां पर फेस के लिए करेंट कहा है यहां पर बाहर है तो इस वाले फेस में कहा है यहां पर इस तरीके से हैं तो इस पॉइंट पर एक वायर के लिए इस तरीके से हैं तो इस पॉइंट पर कितना हो जाएगा थोड़ा से 3D में हैं विजुलाइज करना बढ़ेगा आपको एक दुबार अगर आप इसको रिवाइज करेंगे तो टॉपिक्स आपको सारे क्लियर हो जाएगा थैंक यू फॉर वाचिक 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 वीडियो और वनाइस दी बाई